नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके अपने youtube channel पे जिसका नाम है LearnwithEduFunda। मैं हूं कौशल जायसवाल और दोस्तों आज की क्लास बहुत ही खास होने वाली है because आज हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश pedagogy की। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही होगा कि CTET हो, UPTET हो या फिर REET हो या फिर कोई भी स्टेट का एग्ज़ाम हो जो टीचिंग से रिलेटेड होता है, उसमें दो ऑप्शन होते हैं, या तो संस्कृत लेते हैं तो आप इंग्लिश छोड़ना पड़ेगा, इंग्लिश लेते हैं तो फिर संस्कृत छोड़ना पड़ेगा। और इंग्लिश में भी दो पार्ट होते हैं, इंग्लिश फर्स्ट, इंग्लिश सेकेंड। तो दोस्तों इंग्लिश फर्स्ट हो या इंग्लिश सेकेंड हो, जो टॉपिक मैं आज लेकर आया हूँ ये कॉमन होते हैं। इंग्लिश पार्ट वन में भी आते हैं, पार्ट सेकेंड में भी यही आते हैं, जिसमें आपका होम लैंग्वेज है, CLT है, आपका डिसेबिलिटीज़ हैं, आपका ये ऑडियो लिंगुअल है, फिर आपका डायरेक्ट मेथड है, उससे रिलेटेड मैंने ये क्वेश्चन लेकर आया हूँ दोस्तों। प्रत्येक चूँकि ये है तो ये MCQ form में, लेकिन प्रत्येक पार्ट को हम लोग समझते हुए चलेंगे कि क्या है, कैसे है, इसका निजात किसने किया, इसमें क्या खास होता है, इत्यादि इत्यादि। तो चलिए दोस्तों आज का ही क्लास स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, in communicative language teaching the teacher's role is. कहना चाहता है दोस्तों कि कम्युनिकेटिव लैंग्वेज में टीचर का रोल क्या होता है? क्या वो निगेटिव रहता है, मतलब पैसिव होता है, मतलब कोई उसका रोल नहीं होता, निष्क्रिय रहता है, या फिर that of the manager of this classroom, क्या उस क्लास का एक केवल निर्देशक रहता है, that of the dictator, क्या तानाशाह का कार्य करता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताएं दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। In communicative language teaching at the teacher's role is. बताएं दोस्तों, उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं दोस्तों, जो CLT होता है, इन कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग, इसमें जो लर्नर होते हैं, मतलब जो बच्चे होते हैं, उनका रोल क्या होता है दोस्तों, वो एक्टिव रोल प्ले करते हैं इसमें। बट टीचर क्या होता है, पैसिव होता है, उसका काम बस इतना होता है एज फैसिलिटेटर, मतलब एक सुविधा प्रदाता के रूप में काम करता है। और इसमें बच्चे क्या होते हैं, एक्टिव लर्नर होते हैं, वो एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से एक्टिव कर, मतलब लर्निंग बाय डूइंग का यहाँ पे काम है, डूइंग बाय लर्निंग, मैंने करके सीखने पर जोर दिया जाता है दोस्तों। तो इसमें आंसर क्या होगा, in communicative language teaching the teacher role is that of the manager of the classroom, मतलब एक क्लास का वो निर्देशक के रूप में काम करेगा। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों, जो हम जिस विधि से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जिसे जो ट्रेडिशनल विधि जो बोलते हैं, जैसे आपका ट्रेडिशनल हो गया, ओल्ड मेथड हो गया, सिसेरियन मेथड हो गया, जिसमें क्लास में अध्यापक आता था, किताब खोल के चलो बच्चों कौन सा एग्ज़ाम, कौन सा सिलेबस पढ़ाना है, चाहे कौन सा पार्ट है, चाहे कौन सा लेसन है। तो ये दोस्तों कौन सा है, ये आपका क्या है, grammar cum translation method. Because ये क्या है, आपका पारंपरिक विधि है। इसमें क्या होता था, इसमें टीचर एक्टिव होता था और लर्नर क्या होते थे, पैसिव होते थे, क्योंकि इसमें सारा काम टीचर करता था, बच्चे केवल पैसिव तरीके से सुनते थे। लेकिन आज के इस मॉडर्न युग में हमारा क्या है, इन कॉम्पिटिटिव लैंग्वेज टीचिंग मतलब CLT में लर्नर क्या होते हैं, एक्टिव रोल प्ले करते हैं, जबकि टीचर पैसिव रोल में होता है। नेक्स्ट है हमारा which type of evaluation focus the end product of the program. मतलब किस प्रकार की प्रक्रिया होती है जो अंत में एक प्रोडक्ट के रूप में कार्य करती है। क्या समेटिव एवेल्यूएशन है, क्या फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन है, क्या कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन है, फिर ऑल ऑफ these. पूछने का अर्थ यह है दोस्तों कि इन तीनों में से समेटिव इवैल्यूएशन, फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन और कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन CCE में कौन सबसे लास्ट मतलब अंत में होता है, ईयर की एंड में। जैसे कोई सामान बनता है दोस्तों तो कई प्रक्रिया में होकर, प्रोसेस में होकर गुजरता है और लास्ट में वो प्रोडक्ट तैयार होता है। तो इस तीनों में सबसे लास्ट में प्रोडक्ट के बेस पर कौन अपना रिजल्ट देता है, क्या समेटिव इवैल्यूएशन है, क्या फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन है, या फिर कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन है। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों which type of evaluation focus the end product of, मतलब लास्ट में एंड प्रोडक्ट में कौन सा होता है दोस्तों, समेटिव इवैल्यूएशन। Because आपको पता होगा जितने भी CBSE board वाले बच्चे हैं उसमें एक यूनिट टेस्ट होता है, एक टर्म टेस्ट होता है। तो यूनिट टेस्ट क्या होता है दोस्तों, जो हर 2 महीने पर, 1 महीने पर या 3 महीने पर उसमें दिया रहता है दोस्तों, 3-3 महीने पर 4 होते हैं। और एक होता है यूनिट टर्म टेस्ट और एक होता है यूनिट टेस्ट। जो यूनिट टेस्ट होता है दोस्तों वो लास्ट में केवल एक बार होगा। फॉर्मेटिव जिसे बोलते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, वो आपका ड्यूरिंग the class और ड्यूरिंग the पढ़ाई पीरियड में ही हो जाता है दोस्तों, वो प्रोसेस में ही लगा रहता है। उसमें रिमेडियल टीचिंग भी उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे फॉर्मेटिव असेसमेंट जो होता है वो साल में 4 बार होता है और वो मध्य में मतलब ड्यूरिंग ईयर जो क्लास बच्चे का चल रहा है उसके सेशन में ही होता है। बट जो समेटिव असेसमेंट होता है वो लास्ट का एग्जाम होता है, जिसको हम बोल सकते हैं एनुअल एग्जाम। वो एनुअल एग्जाम होता है समेटिव असेसमेंट, उसमें कोई सुधार नहीं होता, वो आपके सीधे रिजल्ट को बताता है, उसमें कोई आपके सुधार नहीं कर सकते। वो आपका प्रोडक्ट आपने साल भर में क्या पढ़ा है, कैसा आपका रिजल्ट रहा, ओवरऑल जो प्रोसेस से आप गुजर के आए हैं उसका लास्ट में आपको रिजल्ट देता है, वो कौन सा होता है दोस्तों? समेटिव असेसमेंट। और जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है वो हर 2 महीने पे आपको अपडेट कराता है कि इसमें क्या सुधार करने की जरूरत है, इन्होंने कितना अचीव किया इन 2 महीनों में। तो दोस्तों फॉर्मेटिव क्या होता है आपका ड्यूरिंग सेशन, और समेटिव क्या होता है एंड ऑफ the session, मतलब लास्ट साल के लास्ट में जब फाइनल एग्जाम होता है वो समेटिव असेसमेंट होता है। और फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है दोस्तों? ड्यूरिंग सेशन, मतलब जो आपके साल के बीच बीच में जो एग्जाम होते हैं वो क्या होते हैं? Formative assessment. Term test किससे रिलेटेड है दोस्तों? फॉर्मेटिव से। यूनिट टेस्ट किससे रिलेटेड है दोस्तों? आपका समेटिव असेसमेंट से। तो इसका ऑप्शन क्या है दोस्तों? इवैल्यूएशन। ये इसमें क्या होता है? इस यूनिट टेस्ट, ये क्या है आपका टर्म। और आपको ये पता ही है दोस्तों, कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव मतलब CCE, सतत समग्र मूल्यांकन। आगे चलते हैं। Who coined the term communicative competence, मतलब संप्रेषण क्षमता। कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस मतलब क्या होता है दोस्तों? संप्रेषण क्षमता को किसने दिया है? क्या नॉम चॉम्स्की, क्या सेसोर, क्या पाल्मर, क्या डेल हाइम्स? बताएं दोस्तों इन चारों में से किसने दिया है इसको, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया हो। चलिए देखते हैं दोस्तों, तो इसमें कुछ बताने वाली बात नहीं दोस्तों, ये फैक्ट है। तो किसने दिया था दोस्तों? डेल हाइम्स ने। डेल हाइम्स ने कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस दिया है दोस्तों। जब भी आ जाए एग्जाम में कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस किसने दिया है, तो डेल हाइम्स में। और कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस क्या होता है दोस्तों? संप्रेषण क्षमता। ये किससे जुड़ता है दोस्तों? CLT जो है कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग से जुड़ता है। इसमें बच्चों को फ्री छोड़ दिया जाता है। इसमें टीचर क्या देता है? एक टास्क देता है। जो भी आजकल के जो बच्चे स्कूल में जा रहे हैं उसमें क्या होता है, टीचर एक सिचुएशन क्रिएट करता है और एक टॉपिक ग्रुप बना बना के क्लास में और सबको एक एक टॉपिक दे देता है। वो अपने आप में डिस्कोर्स करते हैं, मतलब इंटरेक्ट करके अपने बच्चे खुद सीखते हैं और खुद स्वयं का क्या करते हैं, एक कोई इसमें पुलिस बन जाएगा, कोई थीफ बन जाएगा, कोई गार्डनर इत्यादि इत्यादि करके वो अपना अपना एक रोल प्ले करते हैं और खुद वो क्या करते हैं, आपस में इंटरेक्ट करते हैं, बातचीत करते हैं। तो क्या होता है दोस्तों, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस। और इसको लाने वाले कौन है? डेल हाइम्स। ये किससे जुड़ता है दोस्तों? CLT से, कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग से। नेक्स्ट है हमारा who wrote syntactic structures. Who wrote syntactic structure, मतलब सिंटैक्टिक स्ट्रक्चर्स किसने दिया था? मतलब जैसे सब्जेक्ट प्लस वर्ब इस तरह करके, ये किसने दिया था? स्किनर, नॉम चॉम्स्की, ससोर या पामर? बताएं दोस्तों।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। तो सिंटैक्टिक स्ट्रक्चर किसने दिया था दोस्तों? नॉम चॉम्स्की ने। नेक्स्ट है हमारा which technique of reading is used to look for specific piece of information. इसको दोस्तों स्टार मार्क कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा कौन सा टेक्निक है दोस्तों जो किसी एक स्पेसिफिक चीज को ढूंढने के लिए किया जाता है? क्या वो लाइब्रेरी रीडिंग है, क्या वो स्कीमिंग है, क्या ओरल रीडिंग है? सॉरी ये आंसर नहीं है इसका, एक मिनट हटाऊं इसको। क्या ओरल रीडिंग है या फिर स्कैनिंग है? बताएं दोस्तों इसमें से कौन है। किसी स्पेसिफिक मतलब किसी विशेष संदेश को ढूंढना चाहे किसी विशेष चीज को ढूंढना क्या कहलाता है? स्कीमिंग कहलाता है, स्कैनिंग कहलाता है, ओरल रीडिंग कहलाता है या फिर लाइब्रेरी रीडिंग कहलाता है? बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। तो चलिए दोस्तों, इसमें दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, स्कीमिंग क्या होता है और स्कैनिंग क्या होता है। दोस्तों आप हमें से सब लोग एयरपोर्ट पे गए होंगे, ठीक है, एयरपोर्ट पे नहीं गए बस स्टेशन पे गए होंगे, या फिर किसी ऐसे मंदिर में जहाँ पे वो मशीन देखे होंगे ना जो मेटल डिटेक्टर जो होता है ढूंढता है। तो दोस्तों वो क्या ढूंढता है? वो हथियार ढूंढता है, जो लोहे के बने औजार ढूंढता है। तो किसी ऐसी चीज़ को ढूंढना जो हमें पता हो, जैसे डिक्शनरी मान लीजिए हमको कोई मीनिंग ढूंढना है, ठीक, मान लीजिए हमें स्कैनिंग का ही मीनिंग डिक्शनरी में ढूंढना है, तो हम केवल डिक्शनरी में स्कैनिंग मीनिंग ढूंढ रहे हैं, तो क्या है दोस्तों, स्कैन कर रहे हैं। मतलब किसी विशेष चीज़ को ढूंढना क्या कहलाता है? स्कैनिंग कहलाता है। तो ये पूछा था which technique of reading is used to look for specific information. जब भी आ जाए दोस्तों स्पेसिफिक और information, specific piece of information मतलब किसी विशेष चीज़ को ढूंढना, तो वो तो किसे जुड़ता है दोस्तों? स्कैनिंग से। और स्कीमिंग क्या होता है दोस्तों? गिस्ट ऑफ the test, मतलब किसी चीज़ के सार को जानना। जैसे मान लीजिए होता है ना कि कोई पैसेज दे दिया जाता है, उसको पूछा जाता है कि इसका टाइटल क्या होगा, वो क्या होता है दोस्तों? आपका स्कीमिंग होता है। किसी चीज़ के सारांश को ढूंढना, वो क्या होता है? स्कीमिंग होता है। स्कैनिंग क्या होता है दोस्तों? जल्दी जल्दी पढ़ के एक कुछ स्पेशल चीज़ को ढूंढना। और स्कीमिंग क्या होता है? ओवरऑल उसका व्यू बताना, वो क्या होता है? स्कीमिंग। तो जब भी कहे स्पेसिफिक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन तो स्कैनिंग है, और डिटेल इंफॉर्मेशन क्या होता है? स्कीमिंग होता है दोस्तों। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। Competence and performance are central concept to the theory of. Competence and performance मतलब संप्रेषण और उसका प्रदर्शन, ये central concept to the theory. किसके थ्योरी से, किसके थ्योरी किसके केंद्रक कौन है? क्या स्किनर है, नॉम चॉम्स्की है, सैसोर है या पाल्मर है? बताएं दोस्तों।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों competence and performance are central concept to the theory of Noam Chomsky. ये किसने दिया है दोस्तों? अगर ये पूछता केवल कॉम्पिटेंस का कॉन्सेप्ट किसने दिया है तो डेल हाइम्स। अभी बताया मैंने कि कॉम्पिटेंस पूछे केवल तो डेल हाइम्स, और ये पूछे दोस्तों competence and performance are central, मतलब कॉम्पिटेंस और परफॉर्मेंस किसने दिया है तो नॉम चॉम्स्की। जब भी कोई दोस्तों भाषा की बात आ जाए, लैंग्वेज की बात आ जाए तो नॉम चॉम्स्की है, उनका बड़ा योगदान रहा है भाषा में। नेक्स्ट है हमारा what is vernacular. Vernacular क्या होता है दोस्तों? अब बस वर्नाकुलर का मीनिंग जान जाएंगे तो उसको पहचान लेंगे। क्या वो फॉरेन लैंग्वेज होता है, क्या मदर टंग होता है, या फिर a language और dialect spoken in particular country और रीजन, या नन। बताया दोस्तों what is vernacular. Vernacular क्या होता है? उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों what is vernacular, मतलब फॉरेन लैंग्वेज, मदर टंग तो जी नहीं, फॉरेन लैंग्वेज नहीं होता, मदर टंग भी नहीं होता। ए लैंग्वेज ऐसी भाषा, dialect spoken in particular country, जो एक विशेष रीजन, क्षेत्र अथवा देश में बोली जाती है, वो क्या कहलाती है दोस्तों? वर्नाकुलर कहलाती है। जैसे दुबई यूएई में चले जाइए, अरब एमिरेट्स में, वहाँ पे क्या बोला जाता है? अरबी बोला जाता है। तो वो वहाँ की क्या है, वो स्पेशल रीजन में बोली जाती है, वहाँ के देश में बोली जाती है। स्पेन में चले स्पेनिश बोली जाती है, फ्रांस में चले जाइए फ्रेंच बोला जाता है। तो दोस्तों कोई ऐसी भाषा जो स्पेशल क्षेत्र मतलब विशेष क्षेत्र अथवा विशेष देश में बोली जाती है वो क्या कहलाती है दोस्तों? वर्नाकुलर कहलाती है। नेक्स्ट है हमारा which of these is constituent of communicative competence. Which of these constituent of competence, मतलब कम्युनिकेटिव मतलब संप्रेषण क्षमता जो है उसके कौन कौन से अंग हैं? क्या ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस है, डिस्कोर्स कॉम्पिटेंस है, स्ट्रेटेजिक एंड सोशियोलॉजिक कॉम्पिटेंस है, या फिर ऑल ऑफ these? बताएं दोस्तों। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया हो। चलिए देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों देखते हैं कि ये कम्युनिकेट, देखिए ये कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस तो मतलब सीसी मतलब कॉम्पिटेंस तो किसने दिया था? डेल हाइम्स ने। किसने दिया था दोस्तों? डेल हाइम्स। डेल हाइम्स ने ये दिया था। लेकिन ये कब दिया था दोस्तों? ये इन्होंने ये दिया था 1972 में। कब दिया था दोस्तों? 1972 में। डेल हाइम्स ने कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस कब दिया था? 1972 में। लेकिन उसके बाद 1980 में, 980, 1980 में कैरोल महोदय ने, मतलब कैरोल ने इसके चार मतलब कॉम्पिटेंस केवल डेल हाइम्स जो उन्होंने केवल क्या बताया, कॉम्पिटेंट डेल हाइम्स ने केवल कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस बताया, लेकिन कैरोल महोदय ने इसके चार कॉन्टिनेंट बताए थे, कॉन्स्टिट्यूएंट बताए थे। कौन कौन? पहला बताया था दोस्तों ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस, मतलब अगर कोई बच्चा है तो उसे व्याकरण क्या होता है, उसकी जन्मजात होती है, उसके पास होता है, मतलब व्याकरण का ज्ञान होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा है तो उसको बोले लड़का है तो दे दी और लड़का है तो दे दो, मतलब उसको इतना पता होना चाहिए कि कौन फेमिनाइन जेंडर है, कौन मैस्कुलिन जेंडर, इसका भी ज्ञान उसको होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होता है दोस्तों, CLT में आपके जो एरर होते हैं, जो इनिशियल शुरुआती दौर में जो एरर होते हैं उस पर ध्यान नहीं, उसको टॉलरेट किया जाता है, मतलब उसको बर्दाश्त किया जाता है कि because वो आदमी को जब बोलने लग रहा है और सामने वाला समझ रहा है तो ठीक है, बाद में आके सही हो जाएगा। लेकिन इतना तो उसे पता होना चाहिए ना कि उसको ही कहाँ यूज़ करना है, शी कहाँ यूज़ करना है। ऐसा नहीं है तो नहीं है कि लड़के के लिए वो she use कर रहा है, लड़की के लिए ही यूज़ कर रहा है। तो ये बात उसमें ध्यान देने वाली थी कि कम से कम उसका ग्रामेटिकल जो कॉम्पिटेंस है वो होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात यह थी डिस्कोर्स कॉम्पिटेंस, मतलब वो एक दूसरे से इंटरेक्ट कर पाए, उसमें हेजिटेट ना हो। जैसे दोस्तों CLT का अर्थ ही हुआ कि ये अधिक से अधिक बात करना। अब गलती ही बात करो, लेकिन बात करो, किसमें बात करो, इंग्लिश में बात करो। टारगेट लैंग्वेज आपकी इंग्लिश है, इंग्लिश में ही बात करो। आप गलत बात करो, हाँ डजेंट मैटर, आप कोई उससे कोई दिक्कत नहीं है, but you have to talk, लेकिन आपको बात करना है। किसी भी टॉपिक की बात करिए, लेकिन बात करिए, ताकि आप इस इनिशियल वे में आप भले गलती कर रहे हो, लेकिन धीरे धीरे आपकी क्या हो जाएगी, वो आदत बन जाएगी और आप सही बोलना शुरू कर दोगे। इसलिए क्या होता है डिस्कोर्स। डिस्कोर्स मतलब होता है दोस्तों इंटरेक्शन, बात करना आपस में। नेक्स्ट था उनका स्ट्रेटेजिक कॉम्पिटेंस, मतलब उसकी कोई रणनीति होनी चाहिए कि कैसे, मतलब कोई सिचुएशन पे कैसे बोल रहा है, कोई उसको रोल प्ले करने के लिए बोला जाए तो कैसे बात कर रहा है, उसकी स्ट्रेटेजिक होनी चाहिए। और फिर सोशियोलॉजिक कॉम्पिटेंस, मतलब उसका सामाजिकरण क्षमता भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चा केवल क्लास में बोल रहा है, चाहे अपने लोगों के सामने ही बोल रहा है इंग्लिश में, बाहर जा रहा है, दो लोगों से मिल रहा है तो नहीं बोल पा रहा है, तो नहीं। तो दोस्तों डेल हाइम्स ने क्या बताया था, केवल कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस बताया था, लेकिन जो उसके बाद कैरोल 1980 में उन्होंने बताया क्या क्या उसके अंदर होना चाहिए दोस्तों। ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस होना चाहिए, मतलब व्याकरण की जानकारी उसको होनी चाहिए, उसको बताइए। जब आप CLT पढ़ा रहे हो तो उसे इतना पता होना चाहिए कि कौन फेमिनाइन जेंडर है, कौन मैस्कुलिन जेंडर है, हाँ इसके बारे में उसकी जानकारी होनी चाहिए। दूसरा दोस्तों क्या था, डिस्कोर्स, मतलब वो अधिक से अधिक उसको क्या करे, वो बात इंटरेक्ट करे लोगों से, अधिक से अधिक बात करे, तभी उसकी इंग्लिश क्या होगी, बेटर होगी, भले इनिशियल वे में गलती हो। नेक्स्ट क्या था दोस्तों, स्ट्रेटेजिक एंड सोशियोलिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस, मतलब उसकी जो बात कर रहा है उसका समाजीकरण होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि केवल अपने ही लोगों में बोल रहा है, बाहर जा रहा है तो टारगेट लैंग्वेज को अवॉइड कर रहा है और फिर अपने मदर टंग में बोलने लग रहा है। तो इसके चार अंग बताए थे, इसलिए उसके याद होगा दोस्तों all of these. Dell Hymes पूछे तो उसने केवल क्या दिया था, कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस, लेकिन कैरोल को उससे पूछे तो क्या दिया था दोस्तों, ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस, डिस्कोर्स कॉम्पिटेंस और स्ट्रक्चर कॉम्पिटेंस और सोशियोलिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस। नेक्स्ट है हमारा which of these is the goal of communicative approach. मतलब कम्युनिकेटिव अप्रोच जो है दोस्तों इसके लक्ष्य क्या हैं। आपको पता है दोस्तों ये अप्रोच एक बड़ी इकाई है, it's is a big thing, और उसके अंदर कई सारे मेथड होते हैं। मतलब एक अप्रोच के अंदर कई सारे मेथड हो सकते हैं। तो कभी ये पूछ दे कि एक मेथड किसके अंदर होता है, तो नहीं, तो मेथड क्या होता है दोस्तों, अप्रोच के अंदर होता है, और अप्रोच के अंदर कई सारे मेथड हो सकते हैं, और अप्रोच क्या होता है, बड़ा होता है मेथड से। तो ये पूछ रहा है दोस्तों which of this is the goal of communicative approach, acceptable language, appropriateness, fluency, all of this. मतलब ये बोल रहा है कि जो सीएलटी में जो है, सीएलटी जो मेथड है उसमें क्या क्या होना चाहिए, उसके क्या क्या लक्ष्य होना चाहिए, क्या एक्सेप्टेबल लैंग्वेज है, अप्रोप्रिएटनेस होना चाहिए, फ्लुएंसी होना चाहिए, ऑल ऑफ these होना चाहिए। बताएं दोस्तों इसमें तीनों में से आंसर कौन सा है। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों पूछ रहा है which of this is the goal of communicative approach. तो दोस्तों इसमें देखने सुनने वाली बात यह है कि जब सीएलटी की बात हो रही थी दोस्तों, तो सीएलटी में यही बोला गया था कि आपको टारगेट लैंग्वेज में ही बात करना है। आप भले इनिशियल वे में, मतलब शुरुआती तौर पे बच्चा गलती कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, उसे गलती कीजिए, उसे टॉलरेट कीजिए, लेकिन उसे टारगेट लैंग्वेज में ही बात कीजिए। आप कोई क्लास में सिचुएशनल एक्ट कराइए, किसी को रोल प्ले करने के लिए दे दीजिए, कोई एक टास्क दे दीजिए, ताकि वो बच्चे क्या वो आपस में इंटरेक्ट कर सकें। इसमें कहना ये था उसको कि सीएलटी जो था आप में बस क्या की रिक्वायरमेंट थी, उसकी फ्लुएंसी होनी चाहिए, मतलब लड़का धारा प्रवाह इंग्लिश बोले, फर्स्ट था। सेकेंड थिंग था उसका, मतलब उसकी लैंग्वेज क्या एक्सेप्टेबल हो, मतलब जो वो कहना चाहता है वो सामने वाला समझ जाए। मतलब जैसे उसको ये बोलना है कि आई, एक ग्रामेटिकल वे में बोला जाता है I want to drink water, मैं पानी पीना चाहता हूँ, अगर लेकिन उस सीएलटी में उसे ये बोला गया I want drink water, I want drink water, मतलब वो थोड़ा प्रेपोजिशन संबंधी गलती भी कर रहा है तो ये टॉलरेटेड है, उसको इनिशियल वे में मतलब शुरुआती तौर पे टॉलरेट किया जा सकता है, लेकिन उसे एक्सेप्टेबल लैंग्वेज होनी चाहिए, उसकी फ्लुएंसी सही होनी चाहिए। और दोस्तों तीसरा क्या है आपका अप्रोप्रिएटनेस, लेकिन मतलब वो जो कहना चाहता है वो सामने वाले को समझ में आना चाहिए। मतलब दोस्तों सीएलटी में यही बात रखी गई थी कि बच्चे को किसी भी तरह टारगेट लैंग्वेज बुलवाइए, आप, ताकि वो अपनी बात को दूसरे से कह सके, समझ सके। इनिशियल वे में गलती टॉलरेट की जा सकती है। तो दोस्तों CLT में बस यही बात कही गई थी। तो इसका आंसर क्या होगा? Which of this is the goal of communicative approach, acceptable language, appropriateness, fluency. तो तीनों होनी चाहिए दोस्तों। एक्सेप्टेबल लैंग्वेज मैंने अपनी बात को दूसरे समझा भी सके, अप्रोप्रिएटनेस और फ्लुएंसी और धारा प्रवाह बोल भी सके। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? All of these. Next है हमारा which of this is encouraged in communicative approach. कह रहा है कि कम्युनिकेटिव अप्रोच में हाँ मतलब क्या साथ देता है, क्या pair work, group work, freedom to express, all of these. बताएं दोस्तों इसका आंसर। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। चलिए इसका आंसर देने से पहले बताता हूँ कि दोस्तों अभी मैं बताया कि CLT वाले में CLT क्या है दोस्तों। CLT ये था कि एक क्लास में मान लीजिए बच्चे भरे हुए हैं तो टीचर वहाँ पे एज ए फैसिलिटेटर काम करता है, सारे बच्चे एक्टिव मोड में होते हैं, वही अपने आप को जज भी करते हैं दोस्तों। तो उसमें टीचर ये करता है कि सबको एक एक ग्रुप बना देगा, ए ग्रुप, बी ग्रुप, मतलब कई ग्रुप में डिवाइड कर देगा और सबको एक टास्क दे देगा कि तुम्हें आज पुलिस बनना है, इसे थीफ बनना है, इधर आके बोल देगा तुमको एक बायर बनना है और इसको सप्लायर बनना है, किसी को शॉपकीपर बना देगा, किसी को बार्बर बना देगा और उसमें कोई एक टॉपिक दे देगा, उससे बच्चे क्या बोलेंगे, अपने आपस में इंटरेक्ट करेंगे, बात करेंगे, इंग्लिश में बात करेंगे। तो दोस्तों तो CLT में अपने अभी मैंने बताया कि CLT का एक पहला फॉर्मूला था कि इनिशियल वे में एरर जो है किया जाएगा, it will be tolerate, मतलब टॉलरेट किया जाएगा, उसको बर्दाश्त किया जा सकता है, because CLT, केवल CLT में दोस्तों। इसको दिया किसने था? डेल हाइम्स ने ये। और दूसरी बात इसमें दोस्तों, इसमें पेयर ऑफ वर्क, तो इसमें दिया है पेयर वर्क, मतलब ग्रुप लोग में मिलकर बच्चे काम करते हैं, तो ये सही है। ग्रुप वर्क होता था, फ्रीडम टू एक्सप्रेस, इसमें बच्चे क्या हैं, आज़ादी से कुछ भी मतलब बोल सकते हैं, उससे रिलेटेड कुछ भी अपने मन को में वो करके आपको फ्लुएंसी के साथ, अप्रोप्रिएटनेस के साथ बोल सकते हैं, बस सामने वाले को समझ में आना चाहिए दोस्तों। तो इसका पूरे पार्ट में क्या है, pair work, group of work, freedom to express, तो ऑल ऑफ this, मतलब तीनों सही है दोस्तों। लेकिन यही दोस्तों डायरेक्ट मेथड में अभी CLT चला है, CLT में डायरेक्ट मेथड आएगा तो बताऊंगा मैं। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? All of these. Next है हमारा Caesarean method is also known as direct method, grammar translation method, doctor West new method या नन। बताएं दोस्तों इन तीनों में से कौन सा सही है। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। चलिए देखते हैं सिसरेनियन मेथड को क्या बोलते हैं दोस्तों, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। इसे आप ट्रेडिशनल मेथड भी बोल सकते हैं। इसका एक और नाम नोट करिए दोस्तों, ट्रेडिशनल मेथड।
ट्रेडिशनल मेथड, चलिए बोल ही दे रहा हूँ इसलिए इसका सबसे पहला नाम है traditional method, Ciceronian method, old method, Ciceronian method, traditional method, old method और क्लासिकल मेथड। मतलब सबसे पुरानी विधि यही है जो आज तक हम लोग भी पढ़ते हुए आए हैं और आप भी। क्लास में टीचर जाएगा, बुक उठाएगा, लेसन का नाम बोलेगा, उसके बाद से बोलना शुरू कर देगा, बच्चे पैसिव मोड में सुन रहे हैं। लेकिन ये 21वीं सदी, इसमें मॉडर्न चेंज हो गया दोस्तों। इसके बाद इसी के विरोध में कौन सा आया था दोस्तों, CLT आया था, कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग आया था। इसमें क्या होता है दोस्तों, सिसरेनियन मेथड या क्लासिकल या ट्रेडिशनल मेथड में इसका यूनिट क्या होता है दोस्तों, इसका यूनिट होता है वर्ड। मतलब इसमें केवल वोकेबुलरी तो बढ़ जाती थी बच्चे की, लेकिन टारगेट लैंग्वेज को पूरी तरह अवॉइड किया जाता था, बच्चे को फ्लुएंसी नहीं आती। इसीलिए कारण यही दोस्तों भारत में कि लोग इंग्लिश पढ़ाना अच्छा जानते हैं बट वो बोल नहीं पाते, because क्योंकि वो इसी मेथड से पढ़े हैं। किस मेथड से, सिजरेनियन मेथड से, ट्रेडिशनल मेथड से, क्लासिकल मेथड से। इसलिए वो इंग्लिश बहुत अच्छा जानते हैं लेकिन वो बोल नहीं पाते, because उनका टारगेट लैंग्वेज को शुरू से अवॉइड किया जा रहा है। आजकल के बच्चे जो CBSE board में हैं, जो ये इस विधि से पढ़ रहे हैं, CLT method से पढ़ रहे हैं, ऑडियो लिंगुअल मेथड से पढ़ रहे हैं, डायरेक्ट मेथड से पढ़ रहे हैं, उनके देखिए इंग्लिश वो बोल सकते हैं, वो हेजिटेट नहीं होंगे, वो कहीं भी अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या होता था, बच्चे CLT में इसमें केवल क्या था, meaning is paramount, sorry meaning word is paramount, इसमें वर्ड पैरामाउंट होता था और CLT में मीनिंग is Paramount, मतलब सामने वाले को समझ में आना चाहिए। CLT method में दोस्तों इसको traditional method, classical method, old method, Ciceronian method बोला जाता है। इसको देने वाले कौन है दोस्तों, इसको लैंग्वेज कॉम्पिटेंस को डेल हाइम्स। और इसमें बच्चे को दोस्तों क्या होता था, इसमें टारगेट लैंग्वेज बिल्कुल अवॉइड किया जाता था। और बहुत इसमें सबसे ज़्यादा क्राउड मेथड है, बहुत सारे बच्चे हैं तो सबको एक साथ बैठा के CLT method से पढ़ा दो, ग्रामर लैंग्वेज टीचिंग मेथड से पढ़ा दो बैठा के, एक किताब टीचर ले लेता था। इसमें क्या होता था, बच्चा पैसिव मोड में होता था, टीचर क्या होता था, एक्टिव मोड में होता था। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो सिसरेनियन मेथड क्या है दोस्तों, आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। इसका नाम क्या है, traditional, classical, old. Direct method में क्या है दोस्तों, डायरेक्ट मेथड में पूरी तरह से टारगेट लैंग्वेज को फोकस किया गया था। इसका क्या है दोस्तों, इसमें इनिशियल वे में थोड़ा भी मदर टंग का यूज़ नहीं होना चाहिए। ग्रामर, जबकि ग्रामर ट्रांसलेशन में क्या है, मदर टंग का यूज़ होता था। इनका मानना था कि जो बच्चा है वो नेचुरल एनवायरनमेंट में मदर टंग के माध्यम से सीख सकता है। इसमें क्या है दोस्तों, इसमें डायरेक्ट मेथड में क्या होता था, टीचर एक्टिव और लर्नर भी एक्टिव होता था दोस्तों। और डॉक्टर वेस्ट मेथड आप जानते हैं, चलो इसको आएगा तो पढ़ते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। Which method is known as Persian method? Persian method किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? डायरेक्ट मेथड से, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड से, डॉक्टर वेस्ट न्यूज मेथड से, या फिर नन? पर्सियन मेथड बताएं दोस्तों।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। तो दोस्तों पर्शियन मेथड को ही, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड को ही एक और नाम क्या है, पर्शियन मेथड। इसके एक और पहला नाम क्या है, ट्रेडिशनल मेथड, ट्रेडिशनल, एक मिनट दोस्तों, क्लासिक, ओल्ड, एक ये आपका सिसेरियन हो ही गया, पर्शियन हो ही गया। दोस्तों इस 5-6 नाम याद कर लीजिएगा, कोई भी एग्जाम में पूछ सकता है क्लासिकल मेथड को किस नाम जानते हैं, या ट्रेडिशनल मेथड को, या पर्शियन मेथड को, या सिसरेनियन मेथड को। इसमें बस इतना ही बात याद रखना है दोस्तों। इसमें लड़का क्या होता था, लड़का पैसिव मोड मतलब बॉयज लर्नर पैसिव मोड में, टीचर एक्टिव मोड में, एक क्राउड मेथड है। इसमें बहुत से लोगों को पढ़ा जाता है, ये ट्रेडिशनल में बहुत पुरानी विधि है, ये सब बातें आपको याद करना है। और इसमें वर्ड is Paramount, इसमें क्या होता था, शब्दों पर विशेष जोर दिया जाता था, बच्चे के वोकैबुलरी तो मजबूत हो जाती थी। आपको पता ही होगा दोस्तों, जो पुराने बच्चे होते थे उनको हर सबसे ज़्यादा मीनिंग पे जोर दिया जाता था, एक तरफ से वर्ड, एक तरफ उसका मीनिंग, मतलब बैट बैट मतलब बल्ला, गर्ल मतलब लड़की, ये याद कराया जाता था। ये यही चलता आ रहा है, अब थोड़ा चेंज हो रहा है हमारे सोसाइटी में। नेक्स्ट है हमारा in classical method teacher role become. देखिए दोस्तों आ गया कि क्लासिकल मेथड मतलब वही ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड बोल रहा है। टीचर का रोल क्या होता है, negative, active teachers play role as facilitator या फिर नन। बताएं दोस्तों, उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों क्लासिकल मेथड में टीचर क्या होता था, एक्टिव रोल प्ले करता है, और पैसिव रोल प्ले कौन करता है दोस्तों, यहाँ पे स्टूडेंट क्या होता था, स्टूडेंट क्या होता था, पैसिव मोड में रहता था, और टीचर क्या होता था, एक्टिव मोड में। और teacher plays role as facilitator, वो आज के आपका जो CCE है और या फिर आपका ये NCF 2005, वो बोलता है कि टीचर को क्या होना चाहिए, बस एक सुविधा प्रदाता, वो किसी को मार नहीं सकता, किसी बच्चे को प्रताड़ित नहीं कर सकता, किसी बच्चे को डांट नहीं सकता है, किसी को प्रेशराइज नहीं कर सकता, बस वो मतलब वो बच्चे को सुविधा देगा। तो आपका क्या होगा दोस्तों, in classical method teacher role becomes active. अगला है in grammar translation method grammar is taught, मतलब ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में ग्रामर कैसे पढ़ाई जाती है, known to unknown, part to whole, rule to example या ऑल ऑफ these. बताएं दोस्तों।
उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए, इन ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड दोस्तों ग्रामर कैसे पढ़ाई जाती है? इंडक्टिव वे में, मतलब पहले नियम उसके बाद से उदाहरण। जैसे नोन टू अननोन, आपने हिंदी में आप लोग पढ़े होंगे दोस्तों, नोन टू वन मतलब बच्चों को वो पहले चीज़ें सिखाओ जिनके बारे में वो जानता है, उसके बाद अननोन चीज़ें सिखाओ। इसमें क्या होता था तो दोस्तों, पार्ट टू होल, मतलब पहले छोटे छोटे खंडों में बात पढ़ाओ, उसके बाद उसको समग्र रूप दिखाओ। जैसे बच्चे जब छोटे होते थे तो जब वो स्कूल में जाएंगे तो उन्हें क्या दिखाया जाएगा, पहले उन्हें पाई लिखना सिखाया जाएगा, फिर इसमें गोला ऐसे करना सिखाया जाएगा, मतलब वो 3 या 4 स्टेप में क बनाना सीखते थे। तो दोस्तों क्या है, पार्ट टू होल, मतलब खंड, किसी भी चीज़ को खंड खंड में बांटकर उसको सिखाओ। नोन टू अननोन, बच्चों को उन चीज़ों के बारे में जानकारी दो, जैसे उन्हें पहले बताया जाता दोस्तों, क्या बोला जाता था, क में से कबूतर, क्योंकि कबूतर है, ब से बैग, बी से बल्ला, क्योंकि बस बस बैट खेलने के लिए होता था। मतलब वे उन चीज़ों को पढ़ाओ जैसे जो वो पहले से जानते हैं, फिर बाद में उन्हें अननोन चीज़ों को बताओ। पहले उसके बाद से क्या है दोस्तों, पार्ट टू होल, पहले खंडों खंडों में बांट कर किसी चीज़ को बताओ। फिर आपका रूल टू एग्जाम्पल बताया, इंडक्टिव मेथड में चलता था दोस्तों, पहले इसमें रूल होता है उसके बाद आपको उदाहरण दिया जाता है। लेकिन वही ग्रामर लैंग्वेज कॉम्पिटेंस में क्या होता है, CLT method में क्या होता था दोस्तों, वो सीधा उसका उल्टा चलेगा, unknown to unknown, unknown to known, मतलब जो चीज़ पहले नहीं जानता पहले उसको सिखाओ सिचुएशन देकर, because वो सिचुएशन देगा कि आप पुलिस वाले तो पुलिस बच्चा पुलिस वाला तो है नहीं, लेकिन क्या है उनको वो ऐसा टॉपिक दिया जाता था, टास्क दिया जाता था कि आप उन सबों का क्या हो, लैंग्वेज कॉम्पिटेंस, बोलने की क्षमता बेहतर हो सके। वो तो दोस्तों इसमें समझ में आ गया कि ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड क्या है, नोन टू अननोन चलता है, मतलब पहले जो चीज़ें जान रहे हैं बच्चे उसके बारे में बताइए, फिर जो नहीं जान रहे उसके बारे में। पार्ट टू खंडों खंडों में बात बताया जाता था दोस्तों। फिर रूल टू एग्जाम्पल, मतलब पहले नियम फिर उदाहरण। और ठीक इसका उल्टा क्या होता है दोस्तों, आपका CLT method चलता है। उसमें क्या है, unknown to known, whole to part. वो गेस्टाल्टवाद मतलब वर्दिमर, कोफका, कोहलर से जुड़ता है दोस्तों। कौन? आपका CLT, communicative language teaching किससे जुड़ता है दोस्तों? गेस्टाल्टवाद से। उसमें क्या है, पहले सभी चीज होल टू पार्ट, पहले समग्र से मतलब पूरे से खंडों में विभाजित किया जाता है। फिर उसके बाद से क्या होता है दोस्तों, वो एग्जाम्पल टू रूल, वो डिडक्टिव वे में चलता है, पहले एग्जाम्पल फिर रूल। उसमें क्या होता है दोस्तों, वो कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट चलता है। ये आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड कंक्रीट माने मूर्त से अमूर्त की ओर चलता है, और जो आपका CLT होता है दोस्तों अब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट, मतलब अमूर्त से मूर्त की ओर चलता है। I hope आप समझ गए होंगे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर करें और subscribe जरूर कर लें। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑल ऑफ these. Next है हमारा इनडायरेक्ट मेथड ग्रामर स्टार्ट। देखिए दोस्तों आ ही गया कि डायरेक्ट मेथड में ग्रामर कैसे पढ़ाई जाती है, inductively, deductively, both ways, all of these. बताएं दोस्तों, grammar indirect method grammar start.
डिडक्टिवली। अगला है indirect method grammar is taught. Direct method में ग्रामर कैसे पढ़ाया जाता है दोस्तों? Direct, whole to part, simple to complex, concrete to abstract या ऑल ऑफ this. तभी बताया दोस्तों कि डायरेक्ट मेथड में क्या होता है, पहले पूरे चीज़ों को बताया जाता है, फिर उसके पार्ट को, फिर सिंपल टू कॉम्प्लेक्स मतलब साधारण से जटिलता की ओर, कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट पहले मूर्त उसके बाद से अमूर्त, ऑल ऑफ these उसका हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है हमारा which method is known as Berlitz method. इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा दोस्तों। बर्लिट्ज मेथड के नाम से कौन सा मेथड जाना जाता है? Direct method, grammar translation method, doctor West new method या फिर इनडायरेक्ट मेथड, बताएं दोस्तों। तो इनडायरेक्ट मेथड कोई होता नहीं है दोस्तों, इसको छोड़ दीजिए। इन तीनों में से बताइए बर्लिट्ज मेथड के नाम से कौन सा मेथड जाना जाता है? उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। तो दोस्तों बर्लिट्ज मेथड को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? डायरेक्ट मेथड से। जबकि Persian method, old method, classical method, traditional method किसको जाना जाता है? ग्रामर कम लैंग्वेज टीचिंग को मेथड को किससे जाना जाता है दोस्तों? ट्रेडिशनल, क्लासिकल इत्यादि के नाम जाना जाता है। जबकि डायरेक्ट मेथड को किससे जाना जाता है? बर्लिट्ज मेथड को, इसका सेकंड नेम है। नेक्स्ट है unit of teaching in direct method. Direct method का यूनिट ऑफ टीचिंग क्या है दोस्तों? सेंटेंस है, ये वर्ड है, या फिर बोथ ए एंड बी है, या फिर फ्रेज है, बताएं। उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे ध्यान देने वाली बात है क्या, केवल ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड जो है आपका, उसका ही यूनिट क्या होता है दोस्तों? वर्ड होता है। इसको आप याद कर लीजिएगा, केवल उसका ही वर्ड होता है। बाकी जितने भी मेथड हैं, डायरेक्ट मेथड हो जाए, ऑडियो लिंगुअल मेथड हो जाए, डॉक्टर वेस्ट न्यू मेथड हो जाए, या फिर हाँ जितने भी मेथड आए होंगे उसका क्या होगा दोस्तों? सेंटेंस होगा। यूनिट ऑफ टीचिंग क्या होगा? सेंटेंस। I hope आप समझ गए होंगे। केवल ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड का यूनिट क्या है टीचिंग का? वर्ड है, बाकी सबका क्या है? सेंटेंस है। इसमें क्या है, unit of teaching direct method is क्या होगा दोस्तों? Sentence, unit of sentence. Next है unit of teaching grammar translation method is, तो बताया था दोस्तों वर्ड होगा। Which of the following is the aspect of language? Semantic, phonetic, graphic, phonetic cum graphic या ऑल ऑफ this, बताएं दोस्तों।
I hope आप समझ गए होंगे दोस्तों। चलिए देखते हैं इसका answer. Which of the following is the aspect of language. दोस्तों जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो सबसे पहली बात तो यह है कि एस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज के कितने होते हैं, चारों होते हैं। सिमेंटिक भी होता है, फोनेटिक्स भी होता है, ग्राफिक भी होता है, फोनेटिक कम ग्राफिक भी होता है। लेकिन जरूरी नहीं दोस्तों कि एक ही बार यही पूछे, हो सकता है कि ये पूछ दे कि what do you understand हाँ बाय सिमेंटिक, सिमेंटिक से आप क्या समझते हैं। तो दोस्तों सिमेंटिक से आप रिलेट कीजिए समझना, तो हाँ एस्पेक्ट ऑफ मीनिंग, अगर ऐसा आ जाए कि एस्पेक्ट ऑफ मीनिंग क्या होता है, एस्पेक्ट ऑफ मीनिंग, तो दोस्तों क्या है, मतलब मीनिंग की बात किसमें होती है, सिमेंटिक्स में। सिमेंटिक में क्या होती है दोस्तों, मीनिंग की बात होती है। फोनेटिक, फोनेटिक मतलब क्या होता है, बोलना आवाज़ से, तो हाँ, तो साउंड, एस्पेक्ट ऑफ साउंड क्या होता है दोस्तों, एस्पेक्ट ऑफ साउंड क्या होता है, Aspect of sound, aspect of sound क्या है दोस्तों, फोनेटिक। एस्पेक्ट ऑफ मीनिंग क्या है दोस्तों, सिमेंटिक। एस्पेक्ट ऑफ साउंड क्या है, फोनेटिक। और दोस्तों ग्राफिक, एस्पेक्ट ऑफ राइटिंग मतलब ग्राफिक उसी तरह दोस्तों क्या होता है, लिखने से जुड़ता है। ग्राफिक मतलब क्या, लिखना। एस्पेक्ट ऑफ राइटिंग बोल दे दोस्तों तो ग्राफिक हो जाएगा आपका। और बोल दे दोस्तों फोनेटिक कम ग्राफिक मतलब लिखना और बोलना, मतलब साउंड और राइटिंग दोनों की बात हो तो दोस्तों क्या हो जाता है कि phonetic cum graphic. Aspect of meaning semantic, aspect of sound phonetic, aspect of writing graphic, aspect of writing and sound, तो दोस्तों क्या हो जाएगा, फोनेटिक कम ग्राफिक। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑल ऑफ these. अब लैंग्वेज ऑफ एस्पेक्ट कितने हैं दोस्तों, चार। नेक्स्ट है हमारा, how many maxims of English teaching are there. दोस्तों इंग्लिश में मैक्सिम के ये दोस्तों ये क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन मैंने इसे डाल दिया था इसको because इस तरह देखा जाए तो बहुत सारे मैक्सिम्स होते हैं, लेकिन आपको बस ये याद रखना है कि 7 मतलब इंग्लिश में देखे गए हैं। कौन कौन से, अभी अभी मैं बताया था दोस्तों, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, हाँ concrete to abstract, simple to complex, उसके बाद से rule to example, whole to part. आप हिंदी में पढ़े हो ना दोस्तों कि मूर्त से अमूर्त की ओर, ये सब जितने भी हैं, निश्चितता से अनिश्चितता की ओर, सरल से जटिलता की ओर, ये सब क्या है दोस्तों, मैक्सिम्स हैं। अगला है which one, ये अच्छा दोस्तों क्वेश्चन है, बड़े बढ़िया क्वेश्चन आया ये कि which one of the following method hold the view that errors are a natural part of the learning process and should be tolerated at the initial stage. मैं दोस्तों 20 बार चिल्ला रहा था टोलरेटेड टोलरेटेड, सेम क्वेश्चन है। अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान दिए होंगे मेरी बातों पर तो इसका आंसर बड़ा ध्यान से लगा देंगे। क्या वो डायरेक्टेड मेथड है, क्या आडियोलिंगुअल मेथड है, क्या कम्युनिकेटिव इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग है, या फिर स्ट्रक्चर सिचुएशनल मेथड, बताएं दोस्तों। पढ़ लीजिए, आपके पास 30 सेकंड है दोस्तों।
I hope आपने आंसर दे दिया होगा दोस्तों। तो इसका आंसर क्या होगा, ये देखिए, ये कहना क्या चाहता है, which one of the following, मतलब इन चारों में से ऐसा कौन सा मेथड है जो जिसमें क्या कर रहा है, that errors are natural part, मतलब गलतियां जो होती हैं वो प्राकृतिक हैं ऑफ the learning process, माने अधिगम के दौरान जो गलतियां हो रही हैं वो आम बात है, should be tolerated, इसे क्या करना चाहिए, इसे टॉलरेट कर देना चाहिए, इग्नोर कर देना चाहिए एट इनिशियल स्टेज, शुरुआती तौर में। तो दोस्तों मैंने बताया था कि केवल एक कम्युनिकेटिव इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग जो होता है वही क्या होता है, इनिशियल वे में बोलता है कि एरर्स should be tolerated करनी चाहिए इनिशियल वे में। तो क्या दोस्तों, तो इसका आंसर तो ये हो जाएगा communicative English language teaching. Direct method में क्या होता है दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसका अंतर चारों को बता दे रहा हूँ मैं। कम्युनिकेटिव इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग में आपका जो मदर टंग है उसका भी बोलता है कि मदर टंग, हाँ you can use mother tongue but at the stage of initial, मतलब शुरुआती तौर में आप थोड़ा बहुत मदद ले सकते हैं मदर टंग का। जैसे मान लीजिए भोजपुरी से आपका बेस भोजपुरी है, इंग्लिश है, हिंदी है, फ्रेंच है, जर्मन है, जो भी है, तो आप थोड़ा वे में आप उसको हेल्प ले सकते हैं शुरुआती तौर में। लेकिन डायरेक्ट मेथड में शुरू से ही मनाई था केवल फोकस्ड ऑन टारगेट लैंग्वेज, हाँ टारगेट लैंग्वेज पे आपको फोकस करना है। इनिशियल वे में कोई भी गलती टॉलरेट नहीं की जाएगी और आप इंग्लिश नेचुरल जो आपका टंग है या फिर मदर टंग है उसको भी नहीं इसमें स्वीकार किया जाएगा। यह है आपका था direct method. Audio lingual method दोस्तों क्या होता है, ऑडियो लिंगुअल मेथड में इसमें क्या होता था कि आपको एक चीज़ रट्टू तोता बनाया जाता था। जैसे मान लीजिए उसमें बोल दिया कि राम is going home, अब आदमी आता Ram is going home, Ram is going home, Ram is going home, उसके बाद उसको याद हो गया, फिर ये होम हटा के मार्केट कर देंगे, तो Ram is going to market, Ram is going to market, Ram is going to market. मतलब ये होता है दोस्तों का ऑडियो लिंगुअल मेथड। लेकिन डायरेक्ट मेथड क्या होता है दोस्तों, इसमें बताया था इसकी टीचिंग यूनिट क्या होती है दोस्तों, सेंटेंस होती है। केवल पूरे पार्ट में सारे जितने भी मेथड हैं उसमें केवल ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड का यूनिट टीचिंग क्या होता है, वर्ड होता है, बाकी सबका सेंटेंस होता है। डायरेक्ट मेथड में एक बार ध्यान सुन लीजिए दोस्तों, डायरेक्ट मेथड में टारगेट लैंग्वेज पर फोकस किया जाता है, नेचुरल जो टंग होता है मदर टंग उसको अवॉइड किया जाता है, उसमें मतलब उसका यूज़ आप नहीं कर सकते। इनिशियल वे में भी आपको केवल क्या है, किस पे फोकस करना है, टारगेट लैंग्वेज, मतलब जो भी टारगेट लैंग्वेज है आपका, जर्मन, फ्रेंच, जो भी टारगेट लैंग्वेज है, इंग्लिश है, उसको आपको फोकस करना है। लेकिन आपका कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग जो है इसमें क्या होता था दोस्तों, इनिशियल वे में आप मदर टंग यूज़ कर सकते हो, इनिशियल वे में आपका एरर भी टॉलरेट किया जा सकता है। और दोस्तों इसमें क्या होता है, ये सिचुएशन बेस्ड लर्निंग थी। नेक्स्ट है हमारा unit test is an expression of evaluation, मतलब यूनिट टेस्ट इसमें किसमें होता है, नॉर्मेटिव, फॉर्मेटिव, इफेक्टिव या ऑल ऑफ the above.
बताएं दोस्तों। Unit test is an expression of evaluation. तो बता चुका हूं दोस्तों कि टर्म टेस्ट क्या होता है। टर्म आपका होता है समेटिव में, और यूनिट टेस्ट क्या होता है दोस्तों, फॉर्मेटिव में। तो इसमें आंसर क्या होगा दोस्तों, formative. Term test is an expression of evaluation. Term test किसमें होता है दोस्तों, Summative. Unit test formative, term test summative. Next हमारा, which of the following method uses student to student interaction most for learning in classroom? Direct method, audio lingual method, communicative English language teaching या स्ट्रक्चरल सिचुएशनल मेथड। बताएं दोस्तों। Which of the following methods uses student to student interaction most for learning in classroom? I hope आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए देखते हैं दोस्तों, पूछ रहा है इसमें which of the following method uses student to student, मतलब विद्यार्थियों के आपस में जो इंटरेक्ट डिस्कोर्स करते हैं, बातचीत करते हैं, वो कौन सा मेथड बताता है, कौन से ये मेथड है। तो कौन सा है दोस्तों, डायरेक्ट मेथड है, ऑडियो लिंगुअल मेथड है, कम्युनिकेटिव इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग। क्या है दोस्तों, उसका नाम क्या है, CLT। CLT है कि दोस्तों ऐसा मेथड है जो क्या करता है, स्टूडेंट के स्टूडेंट में फ्रीडम एक्सप्रेस करने का मौका देता है, चांस देता है और आपस में इंटरेक्ट करने की बात करता है। अगला है हमारा, a slight disorder to the brain of the brain that causes difficulty in reading and speaking is called intelligence, aphasia, dyslexia और क्या है, डिस्कैलकुलिया। तो दोस्तों अगर बस ये अंतर है किसमें, बस ये इंग्लिश में है, और मैंने जो जितने भी डिसेबिलिटीज़ होते हैं, अफेजिया क्या होता है, डिसलेक्सिया क्या होता है, जितने भी होते हैं दोस्तों पूरे उस पर मैंने एक वीडियो बना के प्लेलिस्ट में जाइए देखिए, सारे एक ही वीडियो में कंफर्म कर लेंगे आप कि कौन सी बीमारी किसके कारण होती है, उसका नाम क्या है। तो दोस्तों इसमें क्या है, क्या बोला है, ब्रेन टेस्ट, जो मतलब दिमाग जुड़ी होती है और पढ़ने और बोलने में समस्या करती है, उसका क्या नाम है दोस्तों, डिसलेक्सिया। नेक्स्ट हमारा, which one of the following is not true with regard testing, मतलब ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा मतलब लाइन है जो टेस्ट के रिगार्डिंग सही नहीं है। क्या test measure the extent of student achievement of the instruction objectives, test diagnosis student weakness and strength, test help to promote student on the basis of merit, test do not provide any feedback of the teacher. बताएं दोस्तों इसमें चारों में से कौन सा आंसर सही है।
I hope आपने आंसर दे दिया होगा। चलिए दोस्तों देखते हैं टेस्ट के रिगार्डिंग कौन सही नहीं है। इसमें दिया है test measure the extent of student achievement and the instructional objective. बिल्कुल दोस्तों, टेस्ट जब लिया जाता है क्लास में तो इसके लिए लिया जाता है ताकि बच्चे के उपलब्धि के बारे में पता चले कि उसने एक महीने दो महीने में क्या मतलब उसके में प्रोग्रेस हुआ है, क्या उसमें मेरिट है, क्या डिमेरिट है। तो ये तो बात दोस्तों सही है। टेस्ट डायग्नोस, डायग्नोस मतलब होता है दोस्तों इलाज करना, उपचार होना। Diagnose student weakness and strength, मतलब डायग्नोस मतलब क्या होता है दोस्तों, कभी भी हमको कोई बीमारी होती है तो हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो क्या बोलता है, जाइए आप जांच करा के आइए, मतलब जांच करना, डायग्नोस करना। तो बताता है कि आपको में लीवर नहीं है, आपका किडनी खराब है, या पानी, आपको पानी की कमी है, खून की कमी है, तो वो लिख के देता है, तब हम उसके जाते हैं तो रिमेडियल टीचिंग। तो दोस्तों पहली बात तो ये डायग्नोसिस किसका पार्ट है, रिमेडियल टीचिंग का। तो डायग्नोस मतलब क्या होता है दोस्तों, जाँच करना। तो टेस्ट डायग्नोस स्टूडेंट मतलब जो होता है, टेस्ट जो होती है ये विद्यार्थियों के वीकनेस मतलब उनकी कमजोरी और ताकत का पता लगाता है कि मतलब किस विषय में वो तो कमजोर है और किस विषय में वो क्या है, वो मजबूत है। नेक्स्ट है टेस्ट हेल्प टू प्रमोट। बिल्कुल टेस्ट प्रमोट हेल्प करता है किसमें, student on the basis of merit, उनके मेरिट में आने के लिए क्या करता है, हेल्प करता है। Because मान लीजिए टेस्ट हुआ, एग्जाम का रिजल्ट, टेस्ट का रिजल्ट आया कि देखा कि मैंने मैथ में थोड़ा मेरा नंबर कम है, तो उसको एक्स्ट्रा कोचिंग ले सकता है, उसको रिमीडियल टीचिंग के वे में उसको दे दिया जा सकता है, या थोड़ा और एक्स्ट्रा वो कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ेगा तो अगली बार जो एग्जाम होगा उसमें वो मैथ को भी क्या कर लेगा, अच्छे से नंबर से पास कर सकता है। तो बिल्कुल सही है। लेकिन ये दिया है test do not provide any feedback, कि ये बात कहना कि दोस्तों कि टेस्ट कोई भी फीडबैक प्रोवाइड नहीं करता टीचर को, तो ये सरासर गलत बात है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, because ये पूछा ही था कि कौन सा ट्रू नहीं है। और आज का लास्ट ऑप्शन है दोस्तों, क्वेश्चन है which technique of reading use to get at the gist of the text. मैंने बता चुका हूं दोस्तों, एक बार आप फिर सुनना चाहता हूं आपके मुंह से कि इसका आंसर क्या होगा, स्कैनिंग, स्कीमिंग, लाइब्रेरी या सीकिंग। चलिए दोस्तों देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों अभी मैंने बताया कि जब कोई स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन आप ढूंढ रहे हो, जैसे मान लीजिए अभी मैं उदाहरण भी दिया था कि मान लीजिए आपको डिक्शनरी में कोई मीनिंग ढूंढना है, सपोज that आपको प्रमोटेड का मीनिंग ढूंढना है, तो आप केवल डिक्शनरी में पी से कॉलम में जाकर प्रमोटेड स्पेलिंग ढूंढेंगे। तो किसी स्पेशल चीज़ को ढूंढना है स्पेसिफिक वे में और किसी स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को ढूंढना क्या कहलाता है दोस्तों, स्कैनिंग कहलाता है। जब भी हम किसी एयरपोर्ट में जाते हैं, किसी मंदिर में जाते हैं जहाँ मीटल डिटेक्टर लगा होता है, तो वो क्या एक स्पेशल चीज़ ढूंढती है, क्या हथियार, लोहे, औजार आदि ढूंढती है, ऊपर से नीचे तो बॉडी स्कैन करते हैं उसको, इसलिए क्या बोलते हैं बॉडी स्कैन करना, मतलब किसी स्पेशल इन्फॉर्मेशन को ढूंढना क्या कहलाता है दोस्तों, स्कैनिंग कहलाता है। But gist of the text मतलब किसी चीज़ के सार, एसेंस ऑफ the story, जैसे मान लीजिए कोई स्टोरी है उसका एसेंस पता करना, वो क्या कहलाता है दोस्तों, स्कीमिंग कहलाता है। तो स्कैनिंग क्या है दोस्तों, स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन है, और डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन क्या है दोस्तों, स्कीमिंग है। किसी लेसन को पढ़ के उसके टाइटल को बताना क्या है, स्कीमिंग है। और किसी स्पेशल क्वेश्चन को ढूंढना कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर इस पैसेज में क्या है, वो क्या है आपका स्कैनिंग है।
तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी दोस्तों। हाँ, ये अब ये सीरीज चलती रहेगी दोस्तों जब तक एग्जाम नहीं हो जाता है, तब तक के लिए पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें और लाइक और subscribe करें। और इसका PDF के लिए टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।